उत्तरकाशी में पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर कई संगठनों के कर्मचारियों ने विशाल धरना प्रदर्शन किया। जनपद मुख्यालय के ऐतिहासिक रामलीला मैदान में पेंशन बहाली की मांग को लेकर बड़ी संख्या में कर्मचारी एकत्रित हुए। वहीं इस विशाल धरना प्रदर्शन में केंद्रीय और प्रांतीय कार्यकारिणी के पदाधिकारी भी मौजूद रहे। इस मौके पर पुरानी पेंशन बहाली संगठन के पदाधिकारियों का कहना है कि 2023 और 2024 वर्ष हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वर्ष चुनावी वर्ष है। जिस प्रकार से देश के 5 राज्यों में पुरानी पेंशन बहाल हो चुकी है, पेंशन बहाली की मांग को लेकर उत्तरकाशी में विशाल धरना प्रदर्शन और रैली कार्यक्रम हमने किया और 26 फरवरी को हल्द्वानी में पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर विशाल धरना प्रदर्शन और रैली करने वाले हैं। हमें विश्वास है कि सरकार उत्तराखंड में भी पुरानी पेंशन को बहाल करेगी।
आज की ये सभी हमारे <clears throat> जितने भी कर्मचारी बंधु हैं उनकी एक जनसभा थी। आज 19 फरवरी 2023 को उत्तरकाशी में मां गंगा के आश्रय में, और हम सब की एक ही मांग है कि पुरानी पेंशन योजना को पुनः लागू किया जाए और एनपीएस जिसमें कि कुछ भी स्पष्ट नहीं है, ऐसी <clears throat> अहितकारी जो कि आम जनमानस के खिलाफ है, ऐसी योजना को <clears throat> बंद करके पुरानी पेंशन योजना को लागू की जाए।
मैं पहले आपका धन्यवाद करता हूं जो इतने बड़े स्तर पे आप लोगों ने कर्मचारियों की बात को उठाया। और आज जो हमारा आज का जो कार्यक्रम है, आज का कार्यक्रम हमारा यहाँ पर एक पहला गंगोत्री से एक आगाज कर दिया है हमने। एक हमारे पूरे शहर में आज रैली निकलेगी और हमारा जो यहाँ पे जनसभा के बाद तुरंत अभी रैली पूरे कलेक्टेड होते हुए पूरे शहर में जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इससे सबसे बड़ी ये चीज़ें हैं कि जो 5 राज्यों में पेंशन अभी बहाली हो चुकी है, उस पेंशन की बहाली के तहत पे भी अब तो उत्तराखंड में भी, क्योंकि पहले केंद्र का मामला था, अब तो राज्य सरकारें अपने जगह जगह पर अपने स्तर से पेंशनें लागू कर रही है। और यहाँ पर तो हमारे लिए बहुत बढ़िया है, इस समय तो डबल इंजन है और सिंगल राज्यों की सरकारों में तुरंत पेंशन लागू हो चुकी है।
उत्तरकाशी से ओंकार बहुगुणा की रिपोर्ट।